Hello guys, Payal this side. आज हम देखेंगे गाइस केस स्टडी नंबर सेवन। ठीक है, तो केस स्टडी अब तक टोटल हम छः कंप्लीट कर चुके हैं। आई होप आपको वो सब क्लियर हो गई होंगी। अब हम केस स्टडी नंबर सेवन देखेंगे। इसमें सबसे पहले है गाइस क्वेश्चन देख लेते हैं क्या क्या क्वेश्चंस पूछे हमसे। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पर आ जाइए। सबसे पहला क्वेश्चन है whether FDTR is legally authorised to make changes in building layout and specification. ठीक है, तो आपने गाइस रेरा के अंदर आपने पढ़ा होगा, ये क्वेश्चन से तो समझ आ गया होगा कि ये रेरा से रिलेटेड क्वेश्चन है, यहाँ पर चेंजेस करना चाह रहा है इन बिल्डिंग लेआउट में। तो ठीक है, तो आपने रेरा के अंदर क्या पढ़ा था, अगर आपको कोई मॉडिफिकेशन चेंजेस करना है तो उस केस में आपको टू थर्ड ऑफ अलॉटीज की परमिशन लेनी पड़ती है। ठीक है, और ये मिनिमम है, मतलब कम से कम तो आपको इतनी लेनी पड़ेगी, इससे ज़्यादा लो तो और अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं रहेगी। ठीक है, तो मिनिमम आपको टू थर्ड ऑफ अलॉटीज लेनी है परमिशन। अब हम सबसे पहले देखेंगे केस स्टडी में कितनी परमिशन ली गई है, कितने लोगों की परमिशन मिली है। तो सबसे पहले गाइज यहाँ पर ये कवर होता है हमारा ऑब्जेक्टिव वन। यहाँ पर लिखा है कि इनको सर्टेन चेंजेस करने हैं जिसमें से परमिशन मिली है 78 आउट ऑफ 150 टोटल अलॉटीज। ठीक है, तो टोटल अलॉटीज यहाँ पर कितने थे, 150। अगर इसका टू थर्ड करेंगे तो इसका टू थर्ड कितना होगा, इसका टू थर्ड होगा हंड्रेड। ठीक है, तो आपको मिनिमम हंड्रेड की परमिशन लेनी थी और आपने ली कितने की है, बस 78 की ही ली है। तो ये आप इस केस में क्या चेंजेस कर पाओगे? नो, आपका मिनिमम क्राइटेरिया जो हंड्रेड का परमिशन लेने का था वो फुलफिल नहीं हुआ, तो इस केस में आप मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते। तो आंसर इसका नो रहेगा। एक बार हम ऑप्शन देख लेते हैं क्या क्या दिया है। यहाँ यस है, यस है, तो ये दोनों तो होंगे ही नहीं आंसर। यहाँ नो में रीजन देखते हैं, FDTR is not legally authorise to make any sort of changes because once the plan is sanction no changes in building layout and specification. तो ये गलत है, ऐसा कुछ नहीं है कि चेंजेस नहीं कर सकते हो आप बाद में। ठीक है, फिर यहाँ पर भी नो है, रीजन देख लेते हैं। FDTR is not legally authorise to make any sort of changes because it has obtained written consent from less than two third. ठीक है, तो ठीक है, इन्होंने क्या लेस देन टू थर्ड की परमिशन ली है, तो इसीलिए ये चेंजेस नहीं कर सकता। तो answer will be the D. First का आंसर गाइस डी रहेगा। क्लियर। तो अब हम देखेंगे हमारा सेकंड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि हमसे पूछता है। सेकंड ऑब्जेक्टिव बोलता है on which date the combination of SHL and VPL, ये दोनों कंपनी है SHL and VPL, इनका कॉम्बिनेशन के बारे में बोला है, shall be deemed to have been approved by the commission. तो गाइज यहाँ पर ये डीम्ड अप्रूवल के बारे में बात कर रहा है, यानी कि हमारा विद इन टाइम अप्रूव नहीं हुआ है केस स्टडी के अंदर, तो इसीलिए पूछा है कि कितने टाइम तक के अंदर इसे डीम्ड अप्रूव मान लिया जाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले हम केस स्टडी को देख लेते हैं। तो ये हमारा गाइस ऑब्जेक्टिव टू यहाँ कवर होता है। इसमें कहता है, इसमें क्या कहा है, नोटिस जो फर्निश करा गया था कमीशन को वो करा गया था दस मार्च दो हज़ार बीस को। यहाँ कमीशन को कुछ अप्रोप्रिएट मॉडिफिकेशन कराने थे टू द कॉम्बिनेशन ऑन बारह मार्च को इन्होंने कमीशन ने इन्फॉर्म करा, कब, बारह मार्च दो को, जो कि एक्सेप्ट कर लिया गया सम ऑफ द मॉडिफिकेशंस, इनमें से कुछ मॉडिफिकेशन एक्सेप्ट कर लिए and it submitted its suggestion और amendment back to the commission on 25 मार्च 2020 को, ठीक है। Thereafter the commission has neither issued direction nor pass any order approving or rejecting the combination. यानी कि क्या है, कमीशन ने लास्ट में कोई भी अप्रूव और रिजेक्शन नहीं दिया है कॉम्बिनेशन को, तो उस केस में हमारा डीम्ड अप्रूवल का कंसेप्ट आता है। तो गाइस आपको मैं बता दूं, डीम्ड अप्रूव मान लिया जाएगा, माना जाता है 210 डेज, ठीक है, यानी कि 210 दिन लेंगे हम फ्रॉम द, कब, कब से लिया जाता है, from date of notice given to the commission, ठीक है। जब नोटिस कमीशन को दिया है वहां से आप 210 दिन कैलकुलेट करोगे, ठीक है, वो 10 दिन जहां कंप्लीट होते हैं वहां से हम इसको डीम्ड अप्रूव मान लेते हैं। लेकिन जब हम ये पीरियड कैलकुलेट करते हैं 210 डेज का, इसमें हमारी ये डेट नहीं ली जाएंगी। कौन कौन सी डेट नहीं ली जाएंगी, मॉडिफिकेशन इन्फॉर्म जब कराए, मॉडिफिकेशन इन्फॉर्म करने से लेके मॉडिफिकेशन एक्सेप्ट करने तक का टाइम इसके अंदर इंक्लूड नहीं करेंगे। तो ये टाइम हमारा कब से कब तक होगा, 12 मार्च 2020 से लेके आप 25 मार्च 2020, ठीक है, 12 मार्च 2020 से 25 मार्च 2020 आपके टोटल 12 दिन बनते हैं। तो ये आप इसमें इंक्लूड नहीं करोगे। आप क्या करोगे, सिंपली आपको यहाँ से 10 मार्च 2020 से लेके दस, 210 दिन कैलकुलेट करने हैं, ठीक है। 210 दिन जहां भी कैलकुलेट हो, जहां भी कंप्लीट होता है, 18 अक्टूबर कोई ऑप्शन दिया हुआ है क्या, यस, ठीक है, तो ये हमारा B will be the answer. Second का आंसर हमारा बी रहेगा। मैं आपको साथ साथ ये भी बता देती हूँ, डीम्ड अप्रूवल का कंसेप्ट जो है ये हमारा पेज नंबर 73, कंपटीशन एक्ट जब आप चैप्टर देखोगे उसमें पेज नंबर 73 पर दिया हुआ है डीम्ड अप्रूवल का कंसेप्ट। अब आ जाइए हमारा ऑब्जेक्टिव नंबर 3, ठीक है। तो थर्ड क्वेश्चन हमसे पूछता है whether the extension of period of resolution process can be granted again, ठीक है, ये हमसे पूछता है एक्सटेंशन क्या दोबारा से ग्रांट कर सकते हैं, ठीक है, क्या एक्सटेंशन दोबारा से ग्रांट करी जा सकता है adjudicating authority on the subsequent application by the resolution professional. देखो यहाँ पर सिंपल पूछा है कि हाँ, अगर एक बार आप एक्सटेंशन ले चुके हो तो क्या दोबारा आप एक्सटेंशन ले सकते हो। अगर आपकी कोई सीआईआरपी प्रोसेस चल रही है तो वो हमारी 180 डेज के अंदर कंप्लीट हो जानी चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर आपको यहाँ पर एक्सटेंशन चाहिए तो मैक्सिमम 90 डेज का हम एक्सटेंशन अलाउ करते हैं, ठीक है। इसके आईबीसी के अंदर आपको मैक्सिमम 90 डेज का एक्सटेंशन अलाउ होता है और ये जो एक्सटेंशन होता है वो वंस इन अ लाइफ टाइम होता है, ठीक है, मतलब आप एक बार ही एक्सटेंशन ले सकते हो, ओनली अलाउ वंस, ठीक है, तो एक बार अलाउ होता है। यहाँ पर ये पूछता है एक्सटेंशन जो है क्या अगेन ले सकते हैं, तो इसका आंसर रहेगा नो, ठीक है, बिल्कुल नहीं ले सकते हो, आपको एक बार एक्सटेंशन मिलेगा वो भी मैक्सिमम 90 डेज का, ठीक है। तो तो, तो गाइस ऑप्शन देख लेते हैं यहाँ पर क्या क्या दिया गया है। एक्सटेंशन मिलेगा यस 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 यस, तो ये वाले तीनों तो होंगे नहीं, तो एक्सटेंशन मिलेगा नो, ठीक है, तो आंसर जो है इसका डी रहेगा। थर्ड का answer will be the D. Next objective देख लेते हैं, हमसे पूछता है which of the following scope of action can be undertaking by the initiating officer, ठीक है, इनिशिएटिंग ऑफिसर क्या क्या कर सकता है अगेंस्ट एफडीडीआई।
Under the prohibition of benami property transaction act. ठीक है, बेनामी एक्ट के हिसाब से इनिशिएटिंग ऑफिसर को क्या-क्या पावर हैं, इनमें से क्या-क्या चीज़ें वो कर सकता है, ये पूछा गया। तो आपको याद हो हमारा बेनामी एक्ट के अंदर हमने पढ़ा था कि इनिशिएटिंग ऑफिसर इम्पाउंड कर सकता है, इन्वेस्टिगेशन भी कर सकता है, प्रोविजनल अटैचमेंट भी कर सकता है, लेकिन वो अटैचमेंट नहीं कर सकता और ना ही कॉन्फिस्केशन कर सकता है। तो इसका आंसर रहेगा हमारा 1 2 3, तीन चीज़ें कर सकता है। तो यहाँ हमारे ऑप्शंस में आ जाएगा आपका यस, ठीक है, A will be the answer. ठीक है, 1 2 3 ये तीन चीज़ें इनिशिएटिंग ऑफिसर कर सकता है under the prohibition of benami transaction act. ठीक है, तो ये हमारा answer will be the A. Okay, now come on the fifth question. Fifth question हमसे पूछता है, फिफ्थ क्वेश्चन में क्या बोला है guys, which of the following options are correct with respect to importing by RNPLL from the Vietnam based supplier under the deferred payment arrangement. यहाँ पर क्या है, कुछ इंपोर्ट किया है आपने और वो पेमेंट जो करोगे आप उसके रिगार्डिंग वो डेफर्ड पेमेंट बेस पे करोगे। ठीक है, तो पेमेंट को डेफर्ड करोगे कि मतलब थोड़े थोड़े टाइम के अंदर डेफर करी जाएगी पेमेंट। तो इसमें सबसे पहले हम ऑप्शंस को रीड कर लेते हैं क्या क्या दिया है। Such deferred payment arrangement can be treated as trade credit because its term is less than 5 years. यहाँ पर जो क्वेश्चन में दिया है वो डेफर्ड पेमेंट इन्होंने 3.5 ईयर के अंदर करी है। ठीक है, तो 3.5 ईयर का इन्होंने डेफर्ड पेमेंट लिया है। ठीक है, साढ़े तीन साल के अंदर ये धीरे धीरे पेमेंट करेंगे। तो ये हमारा ऑप्शन बोलता है कि ये डेफर्ड पेमेंट अरेंजमेंट जो है वो ट्रेड क्रेडिट कहलाएगा because its term is less than 5 years. Yes, ठीक है, आप जब इंपोर्ट रेगुलेशंस पढ़ेंगे, वैसे आपको मैं बता दूं आपका ये इंपोर्ट रेगुलेशंस आपके स्टडी मटेरियल में नहीं दिए हुए हैं, लेकिन हमारा जो अभी may22 का पेपर हुआ है उसमें भी इंपोर्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गया था। ठीक है, और आपको मैं अभी भी बोलूंगी आपको ये छोड़ना नहीं है। ठीक है, ये हमारे ओल्ड स्टडी मटेरियल, इससे पहले जो स्टडी मटेरियल था उसमें दिए हुए थे इंपोर्ट रेगुलेशन, तो आपको एक बार ये गो थ्रू करने हैं, आपको ये छोड़ने नहीं है। ठीक है, और यहाँ पर भी देखो case study digest में भी क्वेश्चन दे दिया गया है। तो यहाँ पर क्या है, अगर आप इस रेगुलेशन के हिसाब से देखोगे तो ये हमारा ट्रेड क्रेडिट कहलाता है क्योंकि टर्म जो है वो लेस देन 5 ईयर है। ठीक है, सेकंड ऑप्शन, तो ये हमारा आंसर सही रहेगा। और सेकंड ऑप्शन देखते हैं, सेकंड हमसे क्या बोलता है, such deferred payment arrangement shall be treated as the normal borrowing because of duration of 3.5 years. No, इसे नॉर्मल बोरिंग नहीं बोलेंगे, इसे ट्रेड क्रेडिट बोला जाता है। ठीक है, थर्ड ऑप्शन क्या है guys, authorise dealer may give a guarantee in respect of deferred payment arrangement. Yes, authorise dealer guarantee दे सकता है। फोर्थ है, authorise dealer can't give a guarantee in respect of deferred payment arrangement. No, authorise dealer may give a guarantee दे सकता है वो। ठीक है, तो आंसर जो रहेगा इसका फर्स्ट एंड थर्ड जो है वो सही है। तो फर्स्ट एंड थर्ड हमारा किस ऑप्शन में है, वो हमारा ए में है। यस, तो answer will be the A, fifth का आंसर ए रहेगा। क्लियर। तो गाइज अब हमारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। अब हम डिस्क्रिप्टिव पार्ट पर आ जाएंगे। डिस्क्रिप्टिव पार्ट्स देखना है जिसमें सबसे पहले हम कवर करेंगे क्वेश्चन नंबर 6।
इसमें कहता है with respect to import made by R N P L L please answer the following question. सबसे पहले क्वेश्चन पूछता है इसमें what is the time limit for settlement of import payment on account of normal import from China. ठीक है, तो कितने टाइम के अंदर पेमेंट कर देनी है, हमारी जो इंपोर्ट पेमेंट है, आपने जो इंपोर्ट किया है उसके रिगार्डिंग पेमेंट कितने टाइम के अंदर कर देनी है। तो इंपोर्ट रेगुलेशन पढ़ोगे तो वहाँ लिखा हुआ है सिक्स मंथ्स के अंदर आपको पेमेंट कर देनी है। सिक्स मंथ्स के अंदर आप पेमेंट कर दोगे, ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। अब सेकंड हमसे पूछता है can the authorise dealer grant extension of time period in case of settlement of import payment for P O G two one two. क्या इसमें एक्सटेंशन मिल जाएगा? तो मैं आपको बता दूं एक्सटेंशन जो यहाँ अलाउ होता है वो हमारा six months each time allow होता है। ठीक है, आप छः एक हर बार छः महीने तक का एक्सटेंशन ले सकते हैं और जो कि लिमिटेड होता है टू थ्री इयर्स। ठीक है, ये सिर्फ तीन साल तक ही आपका चल सकता है। ठीक है, तीन साल तक चल सकता है, मतलब आप मान के चलो तो तीन साल के अंदर कितनी बार आपको एक्सटेंशन मिल जाएगा। अगर सिक्स सिक्स मंथ्स का मिलता है तो आपको छः बार एक्सटेंशन मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन भी बताई है, अगर आपका एक्सटेंशन मोर देन वन ईयर है तो वहाँ पे हमें अमाउंट चेक करना होता है। वहाँ पे एक कंडीशन है, वो मैं आपको, आपको एक बार आंसर से दिखा दूंगी। ठीक है, इसके बाद हम थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन में कहता है yes specify the date till what extension can be granted by the authorise dealer. Date बतानी है कितने टाइम के अंदर एक्सटेंशन कर देना है। If no who can grant so. तो एक बार आंसर देख लेते हैं इसके किस तरीके से प्रेजेंट किए हैं। इसके फर्स्ट आंसर में यहाँ पर लिखा हुआ है जो एक्सटेंशन है वो हमारा सिक्स मंथ्स मिल जाएगा। तो फर्स्ट वाले में तो ऐसा कुछ था नहीं, ठीक है, तो सेकंड वाला देख लेते हैं। सेकंड वाले में हमारा यहाँ क्या दिया गया है, सेकंड वाले में बोलता है AD category one bank can can consider granting extension of time for settlement of import close up for a six months. ठीक है, six months at a time, ये आपको की लाइन है, six months at a time मिल सकता है और मैक्सिमम आपको कितने टाइम के लिए मिल सकता है, थ्री ईयर्स तक के लिए मिल जाएगा। लेकिन यहाँ एक्सटेंशन ग्रांट करने के लिए कुछ कंडीशंस बताई हैं, वो हम एक बार देख लेते हैं। While granting extension of time AD category one bank must ensure that, क्या क्या चीज इनको इंश्योर करनी पड़ेगी, जो import transaction covered by the invoice are not under the investigation by ED, Central Bureau of the Investigation और अदर इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, मतलब उस इंपोर्ट ट्रांजेक्शन पे कोई भी इन्वेस्टिगेशन नहीं चली हुई होनी चाहिए। सेकंड कंडीशन देखिए, यहाँ पर बोलता है while considering extension beyond one year, आपको अगर एक साल से ज्यादा की एक्सटेंशन देनी है from the date of remittance, तो total outstanding of the importer does not exceed USD one million, USD one million से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, या फिर ten percent of average import remittance during the preceding two financial year, whichever is lower. ठीक है, आप क्या करोगे, यूएसडी वन मिलियन लोगे और ten percent of average import remittances लोगे, इन दोनों में से जो भी लोअर है, ठीक है, उससे ज़्यादा आपका नहीं होना चाहिए। अगर उससे ज़्यादा होता है तो आपको एक्सटेंशन मैक्सिमम वन ईयर की ही अलाउ होगी, एक ईयर से वन ईयर से ज़्यादा एक्सटेंशन चाहिए तो आपको विद इन लिमिट रहना पड़ेगा। थर्ड हमसे बोलता है whether the extension of time has been granted by AD category one bank, date up to which extension has been granted जो भी है इंडिकेट होना चाहिए इन द रिमार्क कॉलम। तो इन द हम अपने केस में देख लेते हैं, तो in case of R and P L L outstanding dues जो था वो हमारा टू पॉइंट फोर मिलियन डॉलर था।
तो इस केस में यूएसडी 2.4 मिलियन जो है वो ज़्यादा है यूएसडी 1 मिलियन से। तो इस केस में आप एक्सटेंशन जो है मैक्सिमम 1 ईयर तक का ही भेज सकते हैं। एक्सटेंशन जो है वो मैक्सिमम 1 ईयर तक का आपको अलाउ होगा। तो यहाँ पर ये जो आंसर है वो सी वाले का आंसर है। तीन क्वेश्चन पूछे थे ना आपसे सिक्स क्वेश्चन में, तो सी वाले का आंसर है hence the authorised dealer category 1 bank can grant an extension up to a maximum of 1 year तक का मिल जाएगा from the date of shipment. ठीक है, शिपमेंट की डेट कितनी तारीख थी यहाँ पर, 9 अप्रैल 2021 थी केस स्टडी में। ठीक है, तो 1 ईयर लिया जाएगा फ्रॉम टेंथ अप्रैल 2020 से। लेकिन आपको अगर उससे ज़्यादा एक्सटेंशन चाहिए तो इस केस में आपको concern regional office of the Reserve Bank of India को रेफर करना पड़ेगा, आपको उनसे बात करनी पड़ेगी। Further extension can be granted, आपको आगे एक्सटेंशन मिल जाएगी। तो गाइस अब देख लेते हैं सेवन्थ क्वेश्चन। ये हमसे बोलता है whether the initiating officer is authorised to conduct an investigation on his own against FDDR, does he require any approval for the same. तो इसमें यहाँ पर पूछा है इनिशिएटिंग ऑफिसर जो है वो इन्वेस्टिगेशन कर सकता है अगेंस्ट एफडीडीआर या फिर अगर इसको इन्वेस्टिगेशन करने के लिए किसी अप्रूवल की रिक्वायरमेंट। तो यहाँ पर पूछा है क्या इनिशिएटिंग ऑफिसर खुद से इन्वेस्टिगेशन कर सकता है या फिर इसे कोई अप्रूवल की जरूरत है। तो इसके लिए सबसे पहले हम केस स्टडी पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि आई, अ, क्योंकि यहाँ पर क्या है इनिशिएटिंग ऑफिसर ने शो कॉज नोटिस सर्व कर दिया था, तो इस केस इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकता है। जब आप शो कॉज नोटिस सर्व कर चुके हो तो, तो उस केस आप इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकते। तो यस, यहाँ से क्वेश्चन नंबर 7 कवर होता है। यहाँ पर क्या है FDDR comes under the scanner of initiating authority in respect of one of its property which is alleged to be a benami. The initiating officer ने क्या करा, after recording the reason in writing serve a show cause notice. ठीक है, शो कॉज नोटिस सर्व कर, why the property should not be treated as the benami property on the principal officer of the FDDR. The initiating officer believed that he must conduct an investigation in order to fetch some conclusive pieces of evidence against the FDDR regarding the benami nature of the property. तो आपको बता दें आपने यहाँ पर शो कॉज नोटिस सर्व कर दिया है, तो आगे आप कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकते। एक बार इसका हम आंसर देख लेते हैं क्या आंसर में दिया हुआ है, किस तरीके से लिखा हुआ है इन लोगों ने। देखो मैं आपको एक एक चीज़ के आंसर भी दिखाती हूँ, तो इसी वजह से वीडियो थोड़ी लॉन्ग हो जाती है। ठीक है, अगर आप इसको आंसर्स को खुद रीड कर सकते हैं तो वीडियो अपने आप में ही खुद कम हो जाएगी। ठीक है, तो अगर आपको इससे लग रहा है कि टाइम कंज्यूम हो रहा है, टाइम वेस्ट हो रहा है, तो आप मुझे बता देना, मैं ये चीज़ें फिर नहीं बताऊंगी। इसे बताने का बस मेरा पर्पज़ ये होता है क्योंकि आप मेरे से बार बार पूछते हैं कितना लिख कर आना एग्जाम में, तो थोड़ा मैं आपको आइडिया दे देती हूँ, क्योंकि आप खुद से रीड करोगे तो मे बी आप ना पढ़ो, बस सुनते जाओ, वीडियो खत्म कर दो वहाँ पर। लेकिन मैं आपको साथ साथ एक बार आंसर इसलिए दिखा देती हूँ कि थोड़ा आपको आइडिया लग जाए कि जो हम पढ़ रहे हैं वो सही है। तो यहाँ पर सेक्शन 23 ऑफ द बेनामी प्रॉपर्टी एक्ट के हिसाब से the initiating officer, officer after obtaining the prior approval of the approving authority have power to conduct a cause to be conducted an inquiry or investigation respect of person या फिर प्लेस या प्रॉपर्टी असेट डॉक्यूमेंट वगैरह कर सकता है, लेकिन क्या after obtaining the prior approval of authority. यहाँ पर गाइस एक चीज और क्लैरिफाई करी गई थी, यहाँ बोला था nothing content in the section apply कुछ नहीं होगा और ना ही डीम टू एवर अप्लाइड माना जाएगा where in notice under the section 24 have been issued by initiating officer. मतलब अगर शोकॉज नोटिस सर्व हो गया है ना तो आप even after obtaining prior approval of approving authority भी नहीं कर सकते। तो हमारे यहाँ प्रेजेंट केस में क्या हुआ था, शोकॉज नोटिस जो है वो सर्व हो चुका था। उन्होंने बोला शोकॉज नोटिस दिया था why the property should not be treated as the benami property is already serve हो चुका था on the principal officer of the FDDR, hence the investigation can't be conducted at all even with the prior approval of the approving authority. मतलब prior approval of approving authority लेकर भी ये इन्वेस्टिगेशन नहीं की जा सकती, ठीक है ना, ओन मोशन कर सकते ना ही prior approval of approving authority लेकर कर सकते हो। तो आंसर आपको आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम एट्थ क्वेश्चन देख लेते हैं, यहाँ पर क्या पूछता है हमसे। यहाँ हमसे पूछता है it is really appreciable that the banker showed sympathy with Mister Nishank but whether the banker is legally correct for denying to provide any services to Mr. Nishank in absence of furnishing any Aadhaar card as a proof of identity. यहाँ पर क्या हुआ था, एक पर्सन था जिसका बैंक अकाउंट था यहाँ पर बैंक में, ठीक है, लेकिन ये पर्सन जो है वो डेड हो गया और निशांक जो है वो इसका लीगल हेयर है। तो निशांक जो है वो बैंक के पास जाता है और बोलता है इस अकाउंट को क्लोज कर दीजिए, लेकिन बैंक का कहना है कि आपको पहले कुछ प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी दिखाना पड़ेगा, ठीक है, आपको कुछ प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी दिखाना पड़ेगा। तो वो, वो बैंकर जो है उनका स्पेसिफिक उन्होंने बोला था कि प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में आपको आधार कार्ड ही दिखाना पड़ेगा, लेकिन यहाँ निशांक के पास आधार कार्ड नहीं था, इसने कोई other proof of identity show कर दिए थे, लेकिन बैंकर इस चीज पर एग्री नहीं कर रहा, वो डिनाई कर रहा है to provide the services in absence of furnishing the Aadhaar card as a proof of identity. तो गाइज आप बताइए क्या बैंकर का कंटेंशन यहाँ पर सही है? तो मैं आपको बता दूँ बैंकर का कंटेंशन यहाँ पर बिल्कुल सही नहीं है। बैंकर जो डिनाई कर रहा है सर्विस के लिए वो बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि जब आप पढ़ोगे as per section 11 A of PMLA, ठीक है, तो पमला के अंदर हमारा बोला गया है क्लियर कि वहाँ पर प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में आधार कार्ड की जगह कोई अदर प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी भी यूज किया जा सकता है। एक बार हम आंसर देख लेते हैं वहाँ पर क्या किस तरीके से प्रेजेंट किया है इन लोगों ने। यस, 11A में बोलता है of the PMLA provides that every reporting entity shall verify the identity of client and beneficial owner. देखो वेरीफाई तो करनी चाहिए, लेकिन वो कैसे कैसे कर सकता है, by authentication under the Aadhaar, ठीक है, आधार कार्ड के हिसाब से कर सकता है, या फिर offline verification under the Aadhaar, या फिर use of passport issued under the section 4, ठीक है, पासपोर्ट भी वहाँ वैलिड है, पासपोर्ट के थ्रू भी करा जा सकता है, या use of any other official valid document और मोड्स ऑफ आइडेंटिफिकेशन जो कि notify by the central government है, ठीक है, अदर कोई और ऑफिशियल वैलिड डॉक्यूमेंट है तो उनके थ्रू भी आइडेंटिटी जो है वो वेरीफाई करी जा सकती है। तो ये भी हमारा वैलिड रहेगा यहाँ पर। तो as per section 11A of the PMLA the use of mode of identification shall be voluntary choice, ठीक है, ऐसा नहीं है बैंक बोले कि आपको सिर्फ और सिर्फ आधार कार्ड ही देना है, ठीक है, ऑफ एवरी क्लाइंट और beneficial owner who sought to be identified and no client और beneficial owner shall be deemed service for not having Shall be denied service for not having any Aadhaar card. तो इस तरीके से बैंकर जो है वो डिनाई नहीं कर सकता है। Hence the banker is legally incorrect for denying provide any services to Mister Nishank in absence of furnishing Aadhaar card as a proof of identity. तो यहाँ बैंकर जो है वो बिल्कुल गलत है, वो ऐसे मना नहीं कर सकता। तो गाइज आपकी ये case study 7 भी कंप्लीट हो गई। तो आई होप आपको case study 7 भी क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम case study 8 कवर कर लेंगे। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, thank you.